नमस्कार दोस्तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं हीरो गुड लाइब कार्ड बोनस पॉइंट किस तरह से आप अरन कर सकते हैं वो भी 3000 बोनस पॉइंट आपको इसमें मिल सकते हैं तो एक कमपेन रन करवाया जा रहा है हीरो मोटो कॉर्प की तरब से तो हीरो की गाड़ी अगर आप इस्तमाल करते हैं और आपके पास में गुड लाइब कार्ड है तो उसके बोनस पॉइंट अरन कर सकते हैं आप 3000 तक के तो एक कमपेन रन करवाया जा रहा है हीरो मोटो कॉर्प की तरब से तो इस कमपेन में आपको पार्टिसिपेट करना होगा पार्टिसिपेट करना बहुत ही आसान है simply आपको दो पीक इसमें अपलोड करने है एक कोई पेंड या पौधा लगाते हुए आपका फोटो और दूसरा आपका P.U.C. सर्टिफिकेट उसका फोटो ले लेना है और अपलोड करना है तो किस तरह से अपलोड करना है सिंपली इसमें जब पार्टिसिपेट पे क्लिक करेंगे तो मॉबाइल नमबर डालना होगा तो मॉबाइल नमबर डालने के बाद में मॉबाइल पे एक OTP आएगा OTP डालेंगे और उसके बाद में हम इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं तो चलिए पटापट हम मोबाइल नंबर डालने के बाद अपना OTP डाल दे रहे हैं OTP डालने के बाद में ये campaign जो है जो है वो खुल के आ जाएगा हमारे सामने और उसमें हमें simply दोपिक अपलोड करने हैं जैसे कि कोई पेंड या पौदाम लगाते हैं उसका एक फोटो और दूसरा POC सर्टिपिकेट और दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं Good Life Card, Bonus Point किस तरह से आप इस्तमाल करेंगे तो उसके लिए एक हमने दूसरा वीडियो बढ़ाया है तो उसका भी link हमने description में दे दिया है वहाँ पे जाके आप देख सकते हैं तो ये सबसे पहले आगया My Contribution Upload Image the Socase Your Love Toward the Nature JPEG PNG Format में और अगर आप Participate करना चाहते हैं तो link description में दे दिया है उस पर क्लिक करके आप Participate कर सकते हैं फिर दूसरा पिक हमें Upload करना है My Responsibility Upload Valid POC Certificate Valid POC Certificate यानि इस्पायर नहीं होना चाहिए उसका आपको पिक Upload करना है पिर उसके बाद में Be an Ambassador Refer Your Friend and Family Member यहाँ पे आपको अपने Friend या Family Member को Refer करना है यहाँ पे कुछ Detail है उस Detail को आपको फिल कर लेना है जिसको आप यह Refer करना है उसका नाम Mobile Number और उसका आड्रेस City State उसके बाद में Simply आपको Submit पे क्लिक करना होगा नीचे आपको एक Submit का बटन दिख रहा है वहाँ पे आप Submit करेंगे और इस Campaign में आप Participate कर लेंगे तो यहाँ पे आप देख रहे होंगे दोस्तों कि यहाँ पे हमने Participate किया है Thank you for sharing your step to save the environment और दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं कि Good Life Card के क्या-क्या फाइदे होते हैं क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं Good Life Card तो होता है लेकिन उसका फाइदा वो नहीं ले पाते हैं तो क्या फाइदे होते हैं उसका एक हमने अलग से वीडियो बनाया है तो आप आई बटन पर क्लिक करके देख सकते हैं कि क्या-क्या चीजे हमको मिलती हैं Good Life Card में जैसे हम गाड़ी सर्विस करवाने जाते हैं तो क्या फाइदे मिल सकते हैं और उसके अलावा physical gift भी मिलते हैं तो क्या-क्या physical gift मिलते हैं वो सारा हमने इसमें बताया है तो इस वीडियो पे आप क्लिक करेंगे देखेंगे सारा कुछ आपको पता चल जाएगा और दोस्तो वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दीजी और चैनल पर नए है तो सब्सक्राइब कर लीजी फिर मिलते हैं नेस्ट वीडियो में और कोई समस्या है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं